छठा है ना? नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। सज्जनों, हमारी जो चर्चा चल रही है ये सूर्य के संबंध में चल रही है, क्योंकि सूर्य जगत की आत्मा है। सूर्य अगर ना हो तो संसार में कुछ भी ना हो। अन्न की उत्पत्ति, औषधियों की उत्पत्ति, फलों की उत्पत्ति और ये सब जो है सूर्य के द्वारा ही प्राप्त होती है। सूर्य अगर नीच राशि का और छठे स्थान के अंदर हो जाए तो छठे स्थान के अंदर सूर्य जब नीच राशि का होगा तो चतुर्थेश बनता है। सूर्य हृदय कारक होता है, आत्मा कारक होता है और सूर्य हमारी अस्थियों का कारक होता है। सूर्य राज्य कारक होता है, सूर्य पिता कारक होता है। सूर्य लग्न का, नवम का, दसम का जो है कारक होता है। भाग्य संबंधी जो है सुख सूर्य हमें देता है, राज्य संबंधी सूर्य हमें सुख देता है। लेकिन जब ये निर्बल हो जाता है, नीच राशि का हो जाता है, तो उनके परिणाम हमें बहुत कम मात्रा में प्राप्त होते हैं या फिर नहीं प्राप्त होते हैं। तो सूर्य नीच राशि में होता कब है? 17 अक्टूबर से 15 नवंबर तक सूर्य तुला राशि में होता है, नीच राशि में होता है। तो ऐसी स्थिति के अंदर जब ये सूर्य ऐसा होगा तो हम राजकीय कामों में, नेतागिरी में हम आगे नहीं बढ़ सकते हैं। उच्च पदाधिकार जो है हमको प्राप्त नहीं हो पाता है, और हो पाता है तो जल्दी क्षीण हो जाता है, भंग हो जाता है। जातक हृदय रोगी हो जाता है, कृश दुबला पतला शरीर, अंग भंग का भी उसको जो है भय रहता है। सरकारी अधिकारियों से परेशानी, झगड़े, मुकदमों के अंदर जो है धन का नाश होता है। और दादी के लिए अशुभ होता है, जातक के लिए जो है जातक को अनेक विपत्तियों का सामना करना पड़ता है। मामा पक्ष को भी दुर्बल बना देता है। तो ऐसी स्थिति में उस सूर्य के दुष्परिणामों से हम बचें कैसे? तो सबसे पहला उपाय है कार्तिक की शांति कीजिए।
दूसरे नंबर पर जो यहाँ पर यंत्र बना हुआ है, इस यंत्र को सोने के पत्रे पर, तांबे के पत्रे पर आप अंकित करवा करके, खुदवा करके या फिर भोजपत्र पर लाल चंदन की स्याही के द्वारा अनार की कलम से आप निर्माण करें और 21,000 सूर्य मंत्र का जाप करें। ओम ह्रांग ह्रीं रोंग सह सूर्याय नमः, और उसको लाल धागे के अंदर अपने गले के अंदर आप धारण करें। ये सूर्य कवच हो जाएगा और आपको जीवन भर रक्षा करने वाला हो जाएगा। बाकी और भी मैं उपाय आपको बता रहा हूं। किसी भी रविवार से प्रारंभ करके 108 रविवार आपको तांबे के लोटे से सूर्य को अर्घ देना है। अर्घ तो हमें नित्य प्रति देना चाहिए, लेकिन सूर्य के उपायों में इसकी आवश्यकता है, इसलिए आपको सूर्य को अर्घ देना चाहिए। गेहूं, बाजरा और गुड़ ये मिला करके रविवार के दिन लाल गाय को खिलाया करें। अब गेहूं का दलिया हो सकता है, गुड़ को इनको भिगो करके और गुड़ मिला करके और वो आप जो है गाय को दे सकते हैं, या फिर इनका दलिया बना करके उबाल करके गुड़ मिला करके वो आप गाय को दे सकते हैं। इसके अलावा अब आपको चाहिए कि तांबे के चौकोर टुकड़े रविवार के दिन पूर्व दिशा में जाकर के बहते हुए जल के अंदर प्रवाहित करें। और क्या करना चाहिए, सफेद चंदन से, सफेद चंदन घिस करके पानी में मिला लीजिए। 21 रविवार आपको स्नान करना है। और, और ये कोई आवश्यक नहीं है कि हर कार्य आप करें, हाँ, लेकिन इनमें से जितना भी आपको सुलभ हो जाए अधिक से अधिक उपाय जो है आप इनमें करने का प्रयास कीजिए। 21 रविवार बंदरों को गुड़ खिलाएं, बहुत कठिन काम नहीं है। और किसी भी अपने इष्ट देव की चांदी की मूर्ति रविवार के दिन ला करके अपने घर में आप स्थापित करें। घर में जितने भी खाली पड़े हुए बर्तन होते हैं उनको खाली मत रखिए। चांदी का इतना इतना सा टुकड़ा जो है आप उनके अंदर डाल दीजिए, तो सूर्य का जो दुष्प्रभाव है वो आपका समाप्त होगा। और एक आखिरी उपाय बता रहा हूं जो सबसे महत्वपूर्ण है, शराब नहीं पीनी है।
शराब से सौ कोस दूर भाग जाइए अगर इसके अच्छे परिणाम आपको प्राप्त करना है तो। बाकी और जानकारियों के लिए ये नंबर दिए हुए हैं, इन नंबरों के ऊपर आप जो है संपर्क करके कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के कार्यालय की कुछ सेवाएं हैं वो अर्पण करके और आप जो भी जानना चाहते हैं वो आप जान सकते हैं। बाकी ये यंत्र, सूर्य यंत्र आप हमारे कार्यालय से भी निर्माण करवा करके प्राप्त कर सकते हैं। नमस्कार।
हमारे यहाँ वैदिक ब्राह्मणों के द्वारा सभी प्रकार के पूजा-पाठ, कर्मकांड, संगीत में विवाह, गृह क्लेश, काल सर्प दोष, व्यापार में रुकावट व नवग्रहों की पूजा आदि कराई जाती है। हमारे संपर्क सूत्र हैं seven eight three double eight nine eight four two one. दैवज्ञ सच्चिदानंद वशिष्ठ जी से वास्तु, ज्योतिष, वैदिक अनुष्ठान, पूजा पाठ, महामृत्युंजय पाठ, शतचंडी पाठ, बगलामुखी पाठ, भैरव अनुष्ठान आदि। राशि रत्न, रुद्राक्ष, कवच आदि हेतु संपर्क करें। हमारे संपर्क सूत्र हैं seven eight three double eight nine eight four two one. हमारी website है W W W dot Shree Vashishth dot com.